दोस्तों Pathaan अब करेगी इस देश में धमाका। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका Pathaan के एक और ज़बरदस्त एपिसोड में। देखो भाई, Pathaan अपने बॉक्स ऑफिस में दोस्तों किस तरीके से धुआंधार कलेक्शन किया ये बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस मूवी का रिकॉर्ड अभी तक भाई कोई तोड़ नहीं सका। यानी कि आधा साल दोस्तों गुजरने को है, यानी कि आप लोगों को पता होगा कि मई आ चुका है। ऐसे में ना कोई साउथ की ना कोई हिंदी किसी भी मूवी ने गाइस Pathaan के कह सकते हैं कि मतलब टक्कर तो छोड़ दीजिए, मतलब उसका आधा भी नहीं कलेक्शन किया है। तो यहाँ पे दोस्तों अब Pathaan अपने बॉक्स ऑफिस में कुछ और नंबर, कुछ और कलेक्शन ऐड करेगी, क्योंकि उसको अब बांग्लादेश में दोस्तों रिलीज़ किया जा रहा है। देखो भाई, इससे पहले दोस्तों इससे पहले अपडेट आ रहे थे कि बांग्लादेश में ये मूवी रिलीज़ होने वाली है, हो रही है, हो ही जाने वाली थी, लेकिन दोस्तों फिर वहाँ कुछ कंट्रोवर्सी हुई, थोड़े पॉलिटिकल कारण के वजह से। कुछ यहाँ पे बड़े-बड़े वहाँ के एक्टर थे, उन्होंने कंट्रोवर्सी की और बोला कि अगर हिंदी मूवी यहाँ पे आके रिलीज़ होती है तो हमारी इंडस्ट्री ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि गाइज़ हम लोगों को पता है कि अक्सर ही जब भी गाइज़ बॉलीवुड की बड़ी मूवी कई जगह रिलीज़ होती है तो वहाँ की जो रीजनल इंडस्ट्री है वो ख़त्म सी हो जाती है। लेकिन गाइज़ कुछ लिमिट के लिमिट लगाया गया है कि साल में इतनी ही मूवी रिलीज़ होगी, जिस तरीके से चाइना ने लगाया है। तो अब फाइनली जाके दोस्तों इतने दिनों बाद, क्योंकि 100 दिन हो चुके हैं आज कंप्लीट 100 दिन, यानी कि दोस्तों 3 महीने से भी ज़्यादा का समय हो चुका है। अब तो ओटीटी में भी इस मूवी को रिलीज़ कर दिया गया है। इतने दिनों बाद बांग्लादेश में इस मूवी को रिलीज़ किया जा रहा है 12 मई को। जी हाँ गाइस, 12 मई को इसको ऑफिशियली रिलीज़ किया जा रहा है। इसके ऊपर शाहरुख खान ने रिएक्शन भी दिया है। कल अगर आपने आस्क एस आर के वाला वो देखा है सेशन, तो उसमें दोस्तों शाहरुख खान ने बेस्ट विशेस दिया है विथ यहाँ पे अब नेक्स्ट मूवी जवान को भी साथ में देख लेना। मतलब अब तो आपको पता है कि यार जवान भी बांग्लादेश में रिलीज़ होगी, क्योंकि वहाँ पे अब मूवी रिलीज़ होने का, हिंदी मूवी रिलीज़ होने का, इंडियन मूवी रिलीज़ होने का जो सिलसिला है वो चालू रहेगा। और कहीं ना कहीं दोस्तों मैं एबीपी न्यूज़ का एक खबर पढ़ रहा था, उनके हिसाब से 1971 के बाद पहली हिंदी मूवी होगी, पहली बॉलीवुड की फिल्म होगी जो बांग्लादेश में रिलीज़ हो रही है। क्योंकि गाइज़ बिल्कुल ही बैन कर दिया गया था, बांग्लादेश की मूवी चल नहीं रही थी यहाँ हिंदी मूवी के वजह से, तो इसीलिए बैन किया गया। और कहीं ना कहीं दोस्तों इतने सालों बाद आप लोग कह सकते हो कि यार 50 से भी ज़्यादा सालों के बाद अब ये बैन हटा है, और किसके वजह से? Pathaan के वजह से। देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि बांग्लादेश में ये जो मूवी है ये किस तरीके से दोस्तों परफॉर्म करेगी, क्योंकि ओटीटी में ऑलरेडी रिलीज़ कर दिया गया है। और कहीं ना कहीं देखो भाई, आप लोग मानो या ना मानो, ओटीटी में काफ़ी सारे लोगों ने तो देख लिया होगा। जो कट्टर फ़ैन होंगे, जो सिनेमा एक्सपीरियंस लेना चाहेंगे, मुझे लगता है कि दोस्तों वो बांग्लादेश में इस मूवी को ज़रूर देंगे। पहले हम लोग सोच रहे थे कि 20, 25, 30 करोड़ तो आ सकता है, अभी देखते हैं कि दोस्तों कैसे ये मूवी परफॉर्म करेगी, क्योंकि इसका परफॉर्मेंस आगे आने वाली हिंदी मूवीज़ के लिए काफ़ी अच्छा होगा। तो देखते हैं कि दोस्तों क्या होता है। वहीं इसके अलावा दोस्तों एस आर के वॉरियर्स ने फर्स्ट डे फर्स्ट शो बांग्लादेश में भी दोस्तों मतलब सेलिब्रेट करने की बात कही है और वहाँ के काफ़ी बड़े बड़े फ़ैन क्लब हैं जो शाहरुख खान के इस मूवी को फर्स्ट डे फर्स्ट शो देखेंगे, जैसे कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है पोस्टर। तो देखते हैं कि दोस्तों कैसा माहौल बनता है 12 मई को। वहीं इसके अलावा दोस्तों काफ़ी सारे लोग पूछ रहे हैं कि चाइना और जापान का क्या सीन है, इन कंट्री में Pathaan क्या रिलीज़ होगी। देखो भाई, चाइना का दोस्तों जहाँ तक सवाल है, ये एक रॉ एजेंट मूवी है, एक देशभक्ति इंडियन मूवी है, तो शायद इसको डेट ना मिले क्योंकि ट्रिपल आर दोस्तों जो एक मूवी थी, इतना गाइज मतलब अच्छी मूवी थी, फिर भी उसको माफ़ करना चाइना में रिलीज़ करने की इजाज़त नहीं मिली उसके कंटेंट की वजह से। लेकिन जापान में तो भाई साहब उसने फोड़ दिया। मैं भी दोस्तों जहाँ तक मैं सही हूँ, उसकी कमाई तो अस्सी पिचासी करोड़ से ऊपर ही चली गई है। तो बहुत ज़्यादा अच्छे कलेक्शन किए हैं उसने जापान से। तो अगली गाइज मूवी जापान में जो रिलीज़ हो रही है वो हो रही है ब्रह्मास्त्र, उसके डिस्ट्रीब्यूटर मिल चुके हैं, वहाँ पे ब्रह्मास्त्र को रिलीज़ किया जाएगा। फिर दोस्तों आपको Pathaan का भी नंबर आता हुआ दिखाई देगा। ये Pathaan 101% दोस्तों जापान में रिलीज़ होगी, चाइना की कोई गारंटी नहीं है चाइना में होगी या नहीं। काफ़ी सारे लोग आ, सोच रहे हैं कि अगर चाइना में रिलीज़ होती है बाई चांस Pathaan तो भाई साहब 200-300 करोड़ तो ऐसे ही अंदर। लेकिन दोस्तों अब वहाँ पे भी मूवियाँ मतलब चुनिंदा मूवी चलती हैं, बाकी आमिर खान की मूवी तो गाइस सारी वहाँ पे धमाका करती ही है। हालांकि लाल सिंह चड्ढा को भी वहाँ पे कोई ऐसा रिलीज़ डेट नहीं मिला है। बाकी गाइस कहने की बात यह है कि आज 100 डे हो गए हैं और मूवी अब बांग्लादेश में रिलीज़ होगी। कैसा होगा धमाका, किस तरीके का परफॉर्म करेगा, बताओ कमेंट में। वहीं गाइस जाते जाते मैं यहाँ पे आपको Pathaan का अब तक का टोटल कलेक्शन बताना चाहता हूँ, जो है 1055 करोड़, वन थाउजेंड डबल फाइव करोड़। इस मूवी ने 1055 करोड़ कमाया है। देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि बांग्लादेश के बाद नंबर कहाँ पहुँचेंगे। वहीं दोस्तों अगर हम लोग बात करें कि Pathaan ने और क्या मतलब बड़ा रिकॉर्ड बनाया, वैसे तो रिकॉर्ड तो कई हैं, लेकिन दोस्तों अगर हम लोग बात करें केरला स्टेट में, केरला स्टेट में दोस्तों इस साल सबसे ज़्यादा अगर किसी ने मूवी ने कमाई की है, वो कमाई की है वारुसी वारिशु ने 4 करोड़ कुछ लाख। उसके बाद दोस्तों Pathaan आता है जिसने मैं भी जहाँ तक मैं सही हूँ 3 करोड़ कुछ लाख रुपए कमाए थे। तो वहाँ पे दोस्तों इस तरीके से किसी भी हिंदी मूवी ने कमाई नहीं की जितना Pathaan ने किया है। तो क्या कहना है दोस्तों हमारे अपडेट के बारे में, कमेंट बताओ। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।